हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने YouTube channel online GK GS classes में। जिस दिनों का इंतज़ार जो है हम लोग लगभग एक साल से कर रहे थे, जिस दिन के लिए जो है कम से कम आपने एक साल प्रॉपर ढंग से मेहनत किया है, हमने आपके लिए एक साल प्रॉपर ढंग से मेहनत किया है, वो दिन आज ही है। आज तारीख है एक फरवरी और आपका एग्ज़ाम है। साइंस वालों का जो है आज पहला दिन मैथ्स है फर्स्ट सिटिंग में, और सेकंड सिटिंग में जो है आर्ट्स और कॉमर्स वालों का जो है हिंदी है। और ये दोनों सब्जेक्ट जो है दुनिया के सबसे आसान सब्जेक्ट में आते हैं, जो जिसमें आप ज़्यादा नंबर ला सकते हैं, और ये सौ सौ नंबर के एग्ज़ाम होते हैं। ये हम बताने इस वीडियो में नहीं आए हैं कि आप क्या लिखेंगे, कैसे लिखेंगे। हम आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें बताने आए हैं जो आपको आज एग्ज़ाम सेंटर पे जाने से पहले करना चाहिए, ठीक है। तो रात को जो है आपने प्रॉपर ढंग से नींद लिया होगा, इसकी जो है हमें काफ़ी ज़्यादा उम्मीद है, क्योंकि हमने 31 तारीख को पढ़ने के लिए मना किया था, सोने के लिए, कि आप एग्ज़ाम हॉल में जाएं तो आप वहाँ पे प्रॉपर ढंग से लिख पाएँ, आपको नींद ना लगे। इसीलिए कल हमने क्लास भी नहीं लिया था, ठीक है ना, कि आप प्रॉपर ढंग से नींद ले पाएँ। आज जो है आप जब सुबह जब ये वीडियो डल रहा है तो थोड़ा सा लेट हो गया है, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है जितना भी आपके सम जितना भी अभी आपके पास समय है, घर से जब आप निकलिए तो स्नान कर लीजिए, स्नान फ्रेश व्रेश होके स्नान कीजिए, यानी कि नहाइए। उसके बाद जो है आप प्रॉपर ढंग से जो है एक सादा ड्रेस ड्रेस पहनिए। कहने का मतलब कि ज़्यादा लफुआगिरी वाला बात नहीं, ज़्यादा दिखावा में नहीं। आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, कहीं बाराती या तिलक में नहीं जा रहे हैं। समझ में आ रही है हमारी बातें? तो एकदम सादा रहन, उच्च विचार रखें। जूता हम कहेंगे कि नहीं है, पहनिएगा तो ठीक रहेगा। घर से जो है एडमिट कार्ड ले लीजिए। उसके बाद जो है पुराना कलम का यूज़ कीजिए। पुराना कलम इसलिए हमने कहा कि वो जो है प्रॉपर ढंग से जो है वो वहाँ पे लिख पाइएगा उससे, ठीक है। एडमिट कार्ड, कलम, और मैथ्स वालों के लिए जो है आज फिगर भी कुछ बनाने होंगे, ग्राफ उराफ, उसके लिए पेंसिल ले लीजिए, रबर ले लीजिए, स्केल ले लीजिए, ठीक है। ये जो है प्रॉपर जो चीज़ें हैं आपकी आवश्यकताएं हैं, एडमिट कार्ड, कलम और ये सब चीज़ें। और उसके बाद हो सके तो जो है एक रुमाल ले लीजिए, जो आपकी जो है जो डर को जो है गर्मी में जो चेंज होगी तो उसमें जो है वो सहायता करेगी, ठीक है। और आप हम कहेंगे कि एग्ज़ाम सेंटर पे जो है एग्ज़ाम सेंटर पे का, तो आपको जो है आधा घंटा पहले पहुंच जाना है, क्योंकि आधा घंटा पहले ही जो है एंट्री होने लगता है। साढ़े नौ बजे एग्ज़ाम है तो नौ बजे से ही जो है एंट्री होने लगता है और वहाँ पे आपको जो है एग्ज़ाम देने जाना है। अब जाके बैठना है। सबसे ज़रूरी जो बातें हमें लगती है इस एग्ज़ाम के दौरान वो होती है आपके पेरेंट्स का आशीर्वाद। बहुत सारे लोग जो हैं सेंटर पे जाके एक दिन पहले या दो दिन पहले रहते हैं, तो वो लोग भी कहते हैं कि सर हम लोग तो सेंटर पे आ गए हैं, अपने माता पिता का आशीर्वाद कैसे लें। एक बार वीडियो कॉलिंग कीजिए और अपने माता पिता से जो है ज़रूर बात कीजिए, उनका आशीर्वाद जो है आपके एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा सहायता करेगी, ठीक है। और अगर आप घर से जा रहे हैं या किसी रिलेशन के यहाँ हैं और जा रहे हैं तो उन लोगों का आशीर्वाद लीजिए। मेरा आशीर्वाद का कोई ज़रूरत नहीं है, हम आपके तरह एक स्टूडेंट हैं, हम हमेशा आपके साथ हैं, आशीर्वाद नहीं दे सकते, ठीक है ना, क्योंकि हम खुद अभी वो लायक हैं नहीं। लेकिन हम दुआ करेंगे कि आप लोगों का जो है एग्ज़ाम बहुत बढ़िया से जाए और आप लोग का पेपर जो है एकदम हंड्रेड में हंड्रेड लिख कर आए। एक और सलाह है कि आप जब सेंटर पे जाएं तो वहाँ पे जो है ज़्यादा तेज़ बनने की कोशिश मत करें, हल्ला नहीं करें, ये नहीं करें, वो नहीं करें, नहीं तो अगर एक बार रेड कलम जो है आपके कॉपी पे चला तो समझिए कि वो जितना नंबर कटेगा वो कट गया, फिर जुड़ेगा नहीं। तो ज़्यादा दिखावा के फेर में जो है बर्बाद मत होइएगा, ठीक है। और उसके बाद कि जो प्रश्न आपको नहीं आता है, फॉर एग्जाम्पल कि मैथ्स में दिया गया है कि निम्नलिखित में से पंद्रह प्रश्नों का जो है उत्तर दीजिए, तो पंद्रह गो प्रश्न आपको बनाना ही बनाना है, तीस गो में से कोनो पंद्रह गो। आ, कहे का मतलब कि जो प्रश्न आपको नहीं आ रहा है उसमें कुछ गलती सही बना के आइए, लेकिन पंद्रह गो टोटल बना के आइए, है कि नहीं। तो पूरा आप बना के आपको आना है ही नहीं कि प्रश्न छोड़ के आना है। छोड़ के आइएगा एक को नंबर नहीं मिलेगा, लेकिन बना के आइएगा तो हो सकता है कि आधा नंबर मिल जाए, एक दो नंबर के है तो एक नंबर मिल जाए, है कि नहीं। तो छोड़ना नहीं है। और उसके बाद जो है फिर एग्ज़ाम सेंटर से आना है, भोजन करना है, फिर अगले एग्ज़ाम की जो है प्रिपरेशन जो है प्रॉपर ढंग से करना है, ठीक है। और इस भाग दौड़ भरी वाली दिनचर्या में, पाँच दिन की दिनचर्या में अपने आप को सेहतमंद रखने के लिए आपको जो है बाहरी चीज़ों का सेवन नहीं करना है, ठीक है ना सर। जैसे बहुत सारे लोग हैं, जैसे हमने के गांव से पटना गए एग्ज़ाम देने, तो देखेंगे कि बर्गर पिज़्ज़ा गोलगप्पा है हो बिकाई थे, ज़्यादा उसका सेवन करेंगे तबीयत आपका ख़राब होगा, हो सकता है एग्ज़ाम ख़राब जाए। हम नहीं ऐसा चाहते हैं, ना ही आप चाहते हैं, ना ही आपके पेरेंट्स चाहते हैं। तो आप जो है इन बातों का ख्याल रखिए, तब जो है आप एक अच्छे मार्क्स को जो है ला पाएंगे और अपने पेरेंट्स की उम्मीदों पर जो है खरे उतर पाएंगे। बस आपसे उम्मीदें हमें जो है हमसे भी ज़्यादा है, ठीक है ना सर। तो आप इन बातों का ख्याल रखेंगे और इन बातों को जो है पाँच दिन तक जो है यूज़ करेंगे, ठीक है ना। तो बस इतना ही कहना चाहेंगे, ज़्यादा आपका समय नहीं लेना चाहेंगे। अपने माता पिता का आशीर्वाद ज़रूर लीजिए, अपने ऑफलाइन के गुरुजन जो हैं उनका आशीर्वाद ज़रूर लीजिए। अगर आप सेंटर पे हैं तो उनको वीडियो कॉलिंग एक बार करके बात ज़रूर कीजिए। ये जो है रिक्वेस्ट है मेरा, ठीक है ना सर, क्योंकि हमने हमेशा चाहा है कि आप हमसे भी आगे जाएं, तो उसके लिए जो है आशीर्वाद ज़रूरी है सर, <laughs> है कि नहीं। वीडियो देखे हैं, अच्छा लगा है दोस्तों तक शेयर कीजिए, वीडियो देखें उसके लिए धन्यवाद।